Very good morning dear children. Class-6th Science में हम Chapter-8 Motion and Measurement पढ़ रहे हैं और प्रीवियस वीडियो में हमने needs for measurement, measurement in ancient times, international system of units and measurement of length के बारे में पढ़ा था। आज के वीडियो में हम measurement of length of a curved line, motion and its types and more than one types of motion at a time के बारे में पढ़ेंगे। डियर स्टूडेंट्स, हमने प्रीवियस वीडियो में Measurement of length में जो भी मेजरिंग डिवाइस है, लेंथ को मेजर करने वाली डिवाइसेस हैं, उनके बारे में भी आ, समझा था कि मेजरिंग टेप का क्या काम है, जो इंच टेप होती है उसका क्या काम है, मीटर स्केल क्या है, इसका यूज़ कहाँ होता है। तो मेजरिंग टेप से और जो मीटर स्केल होता है उससे हम स्ट्रेट लाइन को यानी लीनियर डिस्टेंस को मेजर कर सकते हैं, लेकिन कर्व डिस्टेंस को मेजर करने के लिए जो है हम डिफरेंट डिवाइस का यूज़ करेंगे। और यहाँ पर correct and incorrect ways of measuring length of a wooden block बताया गया है कि अगर हमको लकड़ी के टुकड़े की लंबाई मापनी है तो उसके लिए जो करेक्ट और इनकरेक्ट तरीका है वो क्या है। तो इसमें दिया गया है कि अगर हम लकड़ी के टुकड़े की लंबाई मेजर करना चाहते हैं तो हम जो है किसकी हेल्प से करेंगे, फुट रूलर की हेल्प से, और जो कि हमारे ज्योमेट्री बॉक्स में होता है। और इसके लिए जो स्केल है इस तरह से जो है ऑब्जेक्ट्स के साथ जो भी उसकी लेंथ है वहाँ से इसको मेज़र करना है, और ये जो है एक प्रॉपर हॉरिजॉन्टल पोजीशन में होना चाहिए। ठीक है, तो आप देखेंगे कैसे सीधे स्केल रख के जो है लकड़ी की लंबाई को मापा जा रहा है। अब एक बार आपको यहाँ देखना है, मैंने आपको कुछ फिजिकल क्वांटिटीज बताई थी और उनकी एसआई यूनिट्स भी बताई थी। तो लेंथ मैंने आपको बताया था कि लेंथ को मीटर में मेज़र किया जाता है, लेंथ की स्टैंडर्ड यूनिट है मीटर, और लेंथ की जो बिगेस्ट यूनिट है या फिर हम उसको मल्टीपल यूनिट ऑफ लेंथ भी बोल सकते हैं, तो वो क्या है, किलोमीटर है। ठीक है, और लेंथ की सबसे छोटी जो यूनिट है वो है सेंटीमीटर। ठीक है, अब मास की बात करें तो मास को किलोग्राम में मेजर किया जाता है, किलोग्राम इसकी एसआई यूनिट है। और इसकी मास की जो स्टैंडर्ड यूनिट है वो है ग्राम। मास को जो है वेट को हम अगर कह लें कि वेट को किसमें मेजर किया जाता है, वेट की एसआई यूनिट है ग्राम। स्टैंडर्ड एसआई यूनिट जो है वो ग्राम है और किलोग्राम जो है ये वेट की एसआई यूनिट्स है और इसको बिगेस्ट यूनिट भी बोल सकते हैं हम या मल्टीपल यूनिट्स ऑफ़ लेंथ भी बोल सकते हैं। और सी जी सी जी में भी नापा जाता है। सी जी का मतलब होता है capital C small G centigram. Centigram भी होता है जिससे वेट मेजर किया जाता है छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स का। टाइम को मेजर करने के लिए भी तीन यूनिट्स हैं। टाइम को आवर और मिनट्स और सेकंड्स में हम वॉच करते हैं। और टाइम की जो स्टैंडर्ड यूनिट है, स्टैंडर्ड इंटरनेशनल यूनिट है, वो क्या है? सेकंड है, ठीक है। और इलेक्ट्रिक करंट मैंने आपको बताया था, इसको आई से रिप्रेजेंट करते हैं और एम्पियर में मेज़र करते हैं। टेम्परेचर मेज़र किया जाता है तीन स्केल पर, मैंने केल्विन स्केल, सेल्सियस स्केल और फ़ारेनहाइट स्केल, ठीक है। और जो है इसकी लेकिन एसआई यूनिट जो है वो के है, small K, K small K stands for kelvin, ठीक है। Here small K stands for kelvin. किसी भी सब्सटेंस की अगर हमको अमाउंट चेक करना है, उसकी मात्रा, उसकी क्वांटिटी क्या है, तो उसको स्मॉल एन से रिप्रेजेंट करते हैं और उसकी जो एसआई यूनिट्स है उसको मेजर करने के लिए वो मोल है, ठीक है। तो मोल का जो सिंबल है वो क्या है? Small M O and small L, ठीक है। और ल्यूमिनस इंटेंसिटी मेजर की जाती है कैंडेला में। Measurement of length of a curved line. तो अब अभी तक हमने जो है सीधी रेखा को या जो स्ट्रेट ऑब्जेक्ट्स हैं उनकी लेंथ को कैसे मेजर किया जाता है ये सीखा है। और अब हम देखेंगे कि जो कर्व्ड लाइन वाले ऐसे ऑब्जेक्ट जो कि घुमावदार होते हैं या फिर ऐसी लंबाई जो कि कर्व्ड लाइन में होती है उसका Measurement कैसे किया जाता है। तो हम जानते हैं कि मीटर स्केल का यूज़ या मेजरिंग टेप का यूज़ जो है आ, हम जो है हमने अभी तक स्ट्रेट ऑब्जेक्ट को मेज़र करने के लिए किया है, लेकिन आ, जो है कर्व्ड लाइन के लिए हम नहीं करते हैं क्योंकि जो है इससे इनकरेक्ट Measurement आता है। और तो अब हमें किस चीज़ का यूज़ करना चाहिए जिससे हम कर्व्ड लाइन यानी घुमावदार जो ऑब्जेक्ट हैं उनकी लेंथ को और किसी भी ऑब्जेक्ट की लेंथ को जो कि कर्व्ड लाइन में हो और स्ट्रेट लाइन में ना हो उसको कैसे मेज़र करेंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना है, हम थ्रेड का यूज़ करेंगे, एक धागे का यूज़ करेंगे और थ्रेड से क्या करेंगे, उसकी पूरी लेंथ को इसे घुमाकर नाप लेंगे और जो भी उसका शेप है उसी शेप पर रखकर घुमाकर जो है हम उसे नाप लेंगे और फिर धागे को कट करके मेजरिंग टेप से या मीटर स्केल से मेजर कर लेंगे कि ये कर्व्ड लाइन कितने सेंटीमीटर की है, है ना, या फिर जो भी आपको कर्व्ड लाइन दी गई है कितने मीटर की है, ठीक है। अब यहाँ पर एक्टिविटी दी गई है, एक धागा लेना है और धागा लेना है और उसके एक एंड पर नॉट लगानी है। और <clears throat> ये जो नॉट है वन एंड पर कर्व्ड कर्व्ड ऑब्जेक्ट यानी गोल ऑब्जेक्ट में बांधना है। तो आपको क्या करना है, एक धागा लेना है, धागे के एक एंड पर नॉट लगाना है, गठान बांधनी है और उस नॉट को किस पर रखनी है, जो भी कर्व ऑब्जेक्ट है जिसका हमें Measurement लेना है, ठीक है। अब धागे को गोल गोल जो है इस तरह से घुमाना है, जो भी उस कर्व्ड ऑब्जेक्ट की लेंथ है उस पर रखना है और दूसरे एंड तक मिला देना है और पेंसिल से मार्क कर लेना है और फिर जो धागा हम कट करेंगे और उसे मीटर स्केल पर रखकर नाप लेना है, जैसा कि मैंने आपको बताया ये एक्टिविटी वन में दिया गया। Motion क्या होता है स्टूडेंट्स, तो हमारे चारों ओर ऐसे ऑब्जेक्ट्स जो कि मूवमेंट कर रहे हैं और एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर जा रहे हैं, और जैसे कि कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे हैं लैंड पर चलते हैं, कुछ वाटर पर चलते हैं, कुछ एयर में चलते हैं, तो कुछ स्पेस में रहते हैं और कुछ एटमॉस्फेयर के जो है एटमॉस्फेयर के भी हम बात करें ऊपर रहते हैं, या हम कह सकते हैं कि हर वो ऑब्जेक्ट जो कि कंटिन्यूअसली मूव कर रहा है वो Motion में, ठीक है। तो हर ऑब्जेक्ट जो मूवमेंट शो करता है या उनमें जो है कि गति की अवस्था में होती हैं, गति करती हैं, उसे Motion कहते हैं। और इसका Motion का अपोजिट टर्म जो है वो रेस्ट है। Motion का अपोजिट वर्ड है रेस्ट। तो ऐसा ऑब्जेक्ट जिसमें मूवमेंट नहीं है और वो एक जगह पर ही रुका हुआ है और उसे रेस्ट में कहेंगे। और कोई भी ऑब्जेक्ट जो कि मूव कर रहा है एक जगह से दूसरी प्लेस पर, चाहे वो लैंड पर हो, वाटर पर हो, एयर पर हो, स्पेस पर हो, स्पेस में हो या एटमॉस्फेयर के भी जो है ऊपर हो, ठीक है। तो ये सब क्या है, Motion की कैटेगरी में आता है। इसे हम कह सकते हैं कि ऑब्जेक्ट जो है वो Motion में। और हमने कार का जो Motion है देखा है, मधुमक्खियों को भी हमने जो है हमिंग करती है मधुमक्खियाँ, जो इस तरह से भंवरे जो हैं आवाज़ निकालते हैं, ये सब क्या है, Motion की कैटेगरी में आता है। मॉस्क्यूटो को भी आपने देखा है वो कैसे आवाज़ निकालता है और भन बनाते हैं ये। और बटरफ्लाइज जो हैं आपने इनका भी मूवमेंट देखा है। और कुछ केसेस में क्या होता है कि हम किसी भी ऑब्जेक्ट को नोटिस नहीं कर पाते हैं, जैसे कि वो Motion में या रेस्ट में, बहुत सारे ऐसे कंफ्यूजन चीज़ें हैं। अब जैसे कि वॉच हमारी जो मूव करती है, वॉच तो मूव नहीं करती, वॉच के अंदर जो हैंड्स होते हैं, hour hands, metre sorry minute hands और सेकेंड हैंड्स, ये हमको इजीली जो मूव करते हुए दिखाई देते हैं।
और हमने देखा है इसमें जो सेकेंड हैंड होता है वो बहुत ही तेज फास्ट मूवमेंट करता है और जो मिनट हैंड होता है वो उससे थोड़ा स्लो मूव करता है और आर एंड जो होता है वो बहुत ही धीरे धीरे चलता है। तो कुछ ऑब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं कि बहुत फास्ट मूव करते हैं, कुछ ऐसे होते हैं कुछ बहुत ही स्लो मूव करते हैं। अब जैसे कि हमारी अर्थ जो है वो क्या कर रही है, सन का रोटेशन भी करती है और रिवोल्यूशन भी करती है। तो आपने सोशल में पढ़ा होगा ज्योग्राफी में कि जब रोटेशन होता है तो rotation causes day and night, और रिवोल्यूशन से क्या होता है, सीजन जो है चेंज होते हैं, सीजन जो भी सीजन्स रहते हैं उनमें चेंजेस आते हैं, ठीक है। और अर्थ जो है, अर्थ के अलावा और भी ऐसे सेवन प्लैनेट्स हैं जो कि सन का रिवोल्यूशन करते हैं और ये सोलर सिस्टम के क्या हैं, मेंबर्स हैं, है ना। और, और जो हमारे एस्ट्रोनॉमर्स हैं, जो खगोल शास्त्री हैं, जो कि स्पेस के बारे में रिसर्च करते हैं और उन्होंने जो प्लैनेट्स इनके बारे में स्टडी करते हैं, उन्होंने लाखों करोड़ों की संख्या में तारों के बारे में बताया, उनकी खोज की है, हेवनली बॉडीज़ के बारे में बताया। तो ये और इनके बारे में क्या बताया कि तारे हैं और जितनी भी जो आकाश गंगा है और जिसको मिल्की वे कहते हैं, प्लैनेट्स हैं, सैटेलाइट्स हैं, ये सब क्या करते हैं, रिवोल्यूशन करते हैं, ये कंटिन्यूसली मूव करते हैं स्पेस में और इसीलिए ये इनको भी हम Motion में कहते हैं। अब सपोज आप एक ट्रेन में बैठे हैं और जैसे ही ट्रेन चलती है तो आप अगर विंडो के बाहर देखेंगे तो आपको क्या लगेगा लगेगा कि ट्रीज हैं, बिल्डिंग हैं और जो भी व्यक्ति आसपास खड़े हैं सब आपको क्या करेंगे कि सभी Motion में है, सब अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। ट्रेन आगे चल रही है और सारी चीज़ें पीछे जा रही हैं। पर ऐसा क्या होता है कि आसपास की चीज़ें जो रहती हैं वो रेस्ट में रहती हैं और ट्रेन जो रहती है वो Motion में रहती है। तो ये पोजीशन चेंज कब होती है, जो ये स्टेशनरी ऑब्जेक्ट की वजह से जो है पोजीशन ये हम कंपेयर कर पाते हैं कि सामने वाला जो ऑब्जेक्ट है वो ट्रेन के बाहर की जो भी चीज़ें हैं वो स्टेशनरी है। स्टेशनरी मतलब फिक्स्ड है, वो मूवमेंट नहीं कर रहे हैं, वो सब रुके हुए हैं और ट्रेन जो है वो मूवमेंट कर रही है, ठीक है। अब वाटर, और हम जानते हैं कि अगर एयर या स्पेस पे जाना है तो एस्ट्रोनॉट्स जो हैं किन किन चीज़ों का यूज़ करते हैं, सैटेलाइट्स की हेल्प से उनको वहाँ पर जो ले जाया जाता है। और एयर में अगर हमें ट्रैवलिंग करनी है तो हम किसकी हेल्प से करेंगे, एरोप्लेन की हेल्प से करेंगे। तो वहाँ पर भी Motion है, एरोप्लेन भी Motion को बताता है। और अगर आप बोट से, शिप से जो है वो वाटर बॉडीज़ पर ट्रैवल कर रहे हैं तो वहाँ पर भी क्या होगा, आप एक जगह से दूसरी जगह पर जाने के लिए बोट और शिप का यूज़ कर रहे हैं, तो ये भी Motion हम कह सकते हैं कि बोट और शिप जो है वो Motion में है, ठीक है। और बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं जो कि वाटर बॉडीज़ में स्विम करते हैं, वो भी Motion में कहे जाएँगे, ठीक है। तो ये Motion के एग्जाम्पल्स हैं। टाइप्स ऑफ Motion क्या है, तो टाइप्स ऑफ Motion जो है हम सबसे पहले इसमें ये देखेंगे कि कि Motion तो अभी हमने Motion और रेस्ट में क्या डिफरेंस होता है ये समझ लिया। आ, लेकिन Motion जो है इसके कई टाइप्स होते हैं। कुछ जो है कुछ में ऐसा होता है कि आ, ये स्ट्रेट लाइन में होता है लीनियर लाइन में होता है कुछ जो होते हैं कर्व्ड लाइन में होते हैं कुछ रोटेशन में होते हैं और कुछ ट्रांसलेटरी होते हैं कुछ ऑसिलरेटरी होती हैं। हम सबके हम जो है मीनिंग समझेंगे। ट्रांसलेटरी Motion इसका पहला एग्जाम्पल है। तो ये ऐसे टाइप का Motion है जिसमें सारे पार्टिकल्स जो हैं कोई भी बॉडी अगर मूव कर रही है तो उसके उस, उसमें जितने भी पार्टिकल्स पाए जाते हैं वो सभी एक कोऑर्डिनेशन में मूव करेंगे और सेम डायरेक्शन में और सेम टाइम पर मूव करेंगे। तो ये ट्रांसलेटरी मूवमेंट होता है जिसमें ऑब्जेक्ट को जब मूव किया जाता है या कोई भी ऑब्जेक्ट मूव करता है तो सेम टाइम और सेम डिस्टेंस आता है। ठीक है? अब हमको क्या करना है इस इस टॉपिक को समझने के लिए हम क्या करेंगे हमारी बॉडी को एक स्ट्रेट रोड पर और सर्कुलर पाथ में घुमाएँगे। तो सीधे रोड पर आप चलेंगे तो आ, क्या चेंजेस दिखेगा और सर्कुलर पाथ पर चलेंगे तो क्या चेंजेस आपको दिखेंगे। तो हमारी बॉडी के जितने भी पार्ट्स हैं सब सेम डिस्टेंस और दिया गया टाइम है। सपोज आपको पाँच मिनट में आ, जो है पाँच मिनट में आपको सौ मीटर दौड़ना है। आप दौड़ रहे हो सपोज है ना? तो, तो सौ मीटर आपको दौड़ना है। तो आप क्या करोगे? सेम डिस्टेंस और सेम टाइम को कवर करोगे लेकिन सर्कुलर पाथ में ऐसा नहीं होगा क्योंकि सर्कुलर सर्कुलर पाथ जो है हो सकता है उसकी लेंथ जो है स्ट्रेट रोड से ज़्यादा हो। अब जैसे एक कुत्ता जो है दौड़ रहा है उसी सेम डिस्टेंस को कवर करने के लिए सेम टाइम में और जब बात होती है सेम डिस्टेंस ठीक है? एक कुत्ता जो बॉल के पीछे दौड़ रहा है या कोई हम अगर कोई गेम खेलते हैं हमारे फ्रेंड्स के साथ और हमने इतने टाइम में जो है इतने जितने फ्रेंड्स को टच कर लिया और उन्हें आउट कर दिया या फिर हमने गोल कर दिया दिए गए टाइम में हमने दिए गए टाइम में इतने प्लेयर्स को अगर आउट कर दिया तो ये सब ट्रांसलेटरी Motion के एग्जाम्पल हैं ठीक है? और ट्रांसलेटरी Motion जो है स्टूडेंट्स ये टू मेन टाइप्स का होता है। इसको दो पार्ट में बेफरकेटेड किया गया रेक्टिलीनियर Motion और सर्कुलर Motion. तो रेक्टिलीनियर मतलब जो स्ट्रेट लाइन में होता है और सर्कुलर Motion जो है सर्कुलर पाथ में है। और the movement of a body along a straight line is called rectilinear sorry rectilinear motion. तो जब भी कोई बॉडी बॉडी का क्या मतलब है? बॉडी का मतलब यहाँ पर ऑब्जेक्ट से वस्तु से, कोई भी चीज, ठीक है, जो कि सीधी रेखा में, सीधे रोड पर, सीधे पाथ पर गति कर रही है, उसे रेक्टिलीनियर Motion में कहा जाता है। आपके सामने एग्जाम्पल्स हैं a train moving in a straight track train किस पे चलती है? सीधे ट्रैक पर चलती है। एक पत्थर जो है छत से गिर रहा है, वो भी रेक्टिलीनियर Motion का एग्जाम्पल है। The motion of a vehicle on a straight road तो सीधी सीधे जो अपने ये जो रोड है, सड़कें हैं, इसमें चलने वाले जो भी व्हीकल्स हैं, ये भी रेक्टिलीनियर Motion का एग्जाम्पल है।
और पेड़ों से फलों का गिरना भी रेक्टिलीनियर Motion का एग्जाम्पल है। ऐसा तो है नहीं कि वो गोल गोल घूम के नीचे गिरता है या फिर सर्कुलर Motion में घूमता है। और जो कि हमारी ट्वेंटी सिक्स जनवरी या फिफ्टीन अगस्त पे मार्च पास होता है, उसमें भी सोल्जर्स जो हैं रेक्टिलीनियर Motion में ही चलते हैं। ठीक है, अब कर्विलीनियर Motion है। The movement of a body along a curved path is called curvilinear motion. अब कोई भी ऑब्जेक्ट जो कि है कर्व्ड पाथ में मूव करता है उसे कर्विलीनियर Motion में कहा जाता है। आपके पास एग्जाम्पल है जैसे कि बस किसी अप हिल पर चल रही है तो वहाँ का पाथ है कर्व्ड पाथ होगा। अब अगर जो बॉलर है वो अगर बॉल जो है वो किसी फील्डर के द्वारा फेंकी जाएगी तो वो भी किसका एग्जाम्पल है, कर्विलीनियर Motion का एग्जाम्पल है। ठीक है, और साइकिलिस्ट जो है अगर वो कर्व पाथ में या घुमावदार पाथ पे या रास्ते में साइकिल चला रहा है तो वो भी कर्विलीनियर Motion का एग्जाम्पल है। Shuttle in a badminton game, तो बैडमिंटन गेम में जो शटल होती है वो भी कर्व लीनियर Motion में लगी रहती है। और whirling of a stone tied tied to a string, अब एक पत्थर को धागे से बांध लें, एक स्टोन लें, इतना बड़ा स्टोन लेना है, इस इस इतना बड़ा, और इसको रस्सी से क्या करना है या धागे से बांध लेना और उसको एक ही जगह पर खड़े होकर अपने हाथ से आपको घुमाना है चारों ओर, तो वो भी किसका, कौन से, किस किस Motion का एग्जाम्पल है, कर्विलीनियर Motion का एग्जाम्पल है। तो ये देखोगे शटल है, ये बैडमिंटन है। तो शटल जो है, हम शटल को जब बैडमिंटन से मारते हैं या रैकेट से मारते हैं तो ये भी कर्विलीनियर का एग्जाम्पल है। और ये जो फील्डर होता है जब बॉल फेंकता है तो ये भी कर्विलीनियर Motion में। और ये आप देखेंगे बस जो है इस तरह से घुमावदार पाथ पर या फील्ड पर चल रही है। रोटेटरी Motion, अब रोटेटरी Motion जो है इसका रेक्टिलीनियर Motion का टाइप है। तो रोटेटरी Motion का एग्जांपल आप देखोगे स्पिनिंग टॉप है, लट्टू किस तरह से घूमता है। और an object is said to be rotatory motion if it moves about a fix axis without changing its position. Movement of the blades of a fan, a spinning top, a motion of a gramophone record, uh, and a merry-go-round and potter's wheels are uh, all examples of rotatory motion. तो रोटेटरी Motion ऐसा कोई भी ऑब्जेक्ट को रोटेटरी Motion में कब कहा जाएगा, जब वो एक फिक्स एक्सिस पर लगातार जो है मूव कर रहा है बिना अपनी स्थिति या पोजीशन को चेंज किए। तो जब भी कोई ऑब्जेक्ट अपनी पोजीशन को चेंज किए बिना एक एक्सिस पर मूव कर रहा है वो रोटेटरी Motion का एग्जांपल है। जैसे कि लट्टू आपने देखा इस तरह से एक एक्सिस पर एक पॉइंट पर मूव करता है जब हम उसे घुमाते हैं तो। और अर्थ जो है, अर्थ भी रोटेशन करती है सन का अपनी एक्सिस पर रहकर। और जो फैन है वो भी एक एक्सिस पर रहकर घूमते हैं। और ग्रामाफोन जो रिकॉर्ड है, मेरी गो राउंड है, इस तरह से आप देखोगे ये ये भी इस तरह से गोल एक ही एक्सिस पर घूमता है। ये रोटेटरी Motion के एग्जाम्पल्स हैं। पीरियोडिक Motion के एग्जाम्पल क्या हैं, तो पीरियोडिक Motion ऐसे होते हैं जो कि फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम में होते हैं। कोई भी ऑब्जेक्ट जो कि एक दिए गए निश्चित समय अंतराल में अपना जो है राउंड या Motion पूरा करता है, वो पीरियोडिक Motion होता है। अब अर्थ जो है रोटेटरी Motion तो शो करती है, लेकिन ये पीरियोडिक Motion होता है। जैसे कि अर्थ अपनी एक्सिस, अपनी खुद की एक्सिस पर घूमती है और अपना रोटेशन भी पूरा करती है और अर्थ सन का रिवोल्यूशन भी करती है। और अर्थ जो है अपना एक रोटेशन 24 आवर्स में पूरा करती है और इसकी वजह से डे और नाइट होते हैं। ये पीरियोडिक Motion होता है क्योंकि इसमें टाइम दिया गया 24 आवर्स में, ठीक है। पीरियोडिक Motion जो है इसमें जो झूला होता है या पेंडुलम बॉब जो होता है, पेंडुलम बॉब वाली जो घड़ी होती है आप देखोगे उसमें जैसे ही एक घंटा पूरा होता है तो पेंडुलम टकराता है और साउंड प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो ये भी ये पीरियोडिक Motion का एग्जाम्पल हो गया, ठीक है। अब सर्कुलर Motion क्या होता है कि when a body moves around a circular path, the way the earth moves around the sun और the moon moves around the earth, इस Motion is called circular Motion. अब देखो, जब भी कोई बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है, गति कर रही है, और अर्थ जो है, जिस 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 तरह से अर्थ जो है सोलर सिस्टम के हेड सन का रिवोल्यूशन करती है और या सन का राउंड कंप्लीट करती है, उसी तरह से अर्थ का जो रोटेशन है या रिवोल्यूशन है वो कौन करता है? मून करता है। मून क्या है? अर्थ का नेचुरल सैटेलाइट है। मून अर्थ का एक नेचुरल सैटेलाइट है और ये क्या करता है? अर्थ, अर्थ का अर्थ को रिवॉल्व करता है या अर्थ के चारों ओर घूमता है, अर्थ के चक्कर लगाता है। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है और चंद्रमा जो है पृथ्वी की परिक्रमा करते हैं। तो ये जो स्थिति होती है ये सर्कुलर Motion का एग्जाम्पल है, क्योंकि इसमें जो इनका पाथ है वो एक जो है गोल, मतलब या हम कह सकते हैं कर्व्ड या घुमावदार Motion में या गति में होता है। अब जैसे वाटर बॉल है, अगर हम उसको किसी इलास्टिक स्ट्रिंग से बांध देंगे और उसको एक सर्कुलर Motion में घुमाएंगे, यानी हमारे हाथ को ऊपर रख के उसको ऊपर, ऊपर, ऊपर ले जाकर एक एक्सिस पर घुमाना है, तो क्या होगा, वो सर्कुलर Motion में ही घूमेगी। अब आप यहाँ देख सकते हैं स्विंगिंग पेंडुलम, पेंडुलम देखा है, झूला जो आपने देखा है, झूले की जो गति होती है, ये पेंडुलम देखो, ये पेंडुलम जो कि घड़ी में होता है और ये एक यहाँ है, यहाँ ये सेंटर में रहता है, और जैसे ही पूरे ये लगातार एक घंटा होता है तो ये यहाँ से, ये ऑसिलेटरी Motion का भी एग्जाम्पल हो सकता है, क्योंकि ये जो है यहाँ पर आता है, पहले पी स्थिति में आएगा, पी सिचुएशन से फिर ये क्यू पे, क्यू से फिर ये आर को आता है। ये पेंडुलम बॉब है जो कि एक घंटे बाद जो है साउंड प्रोड्यूस करता है कि घड़ी में, अब आप घड़ी में जो है एक घंटा कंप्लीट हो गया है, बारह बज गई है, एक बज गई है, तो हर एक घंटे घंटे में जो है घड़ी आवाज़ करती है और इसमें पेंडुलम बॉब रहता है। अब आप ये झूले को भी देख सकते हैं। झूला जो है हमने मेले में देखे हैं, कई टाइप के झूले होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो रोटेटरी Motion का एग्जाम्पल देते हैं, ये आपको दिख रहा है सर्कुलर Motion में है।
और ये बहुत बड़ा झूला होता है और ये जो है सर्कुलर Motion में घूमता है। ऑसिलरेटरी Motion का एग्जाम्पल है, आप देखोगे इस तरह ये वाला जो झूला है ये स्विंग कर रहा है। ये लड़का यहाँ पे पिक्चर में क्या कर रहा है, स्विंग कर रहा है। तो झूला आगे जाता है, फिर सेंटर में आता है, पीछे जाता है, फिर सेंटर में आता है, फिर आगे बढ़ जाता है। तो ये जो है ये ऑसिलरेटरी Motion का एग्जाम्पल है। और पेंडुलम जो है, घड़ी का पेंडुलम भी इस तरह से काम करता है। ठीक है, तो ऑसिलेटरी Motion के एग्जाम्पल कौन से हैं? A swing, hanging temple bell, pendulum of a clock और needle of a sewing machine और पिस्टन इन अ कार। तो झूला, ये वाला झूला जो आपको दिख रहा है जिसमें बच्चा खुद झूला ले रहा है ना, और टेम्पल बेल का यानी मंदिर की घंटी का बजना, और जो हमारे घड़ी का पेंडुलम होता है, ये पेंडुलम होता है इस तरह से, इसका बजना, इसका मूवमेंट, और जो सेविंग मशीन होती है, सिलाई मशीन की जो नीडल होती है वो भी ऑसिलरेटरी Motion में ही मूव करती है। और कार में जो पिस्टन होता है वो भी ऑसिलरेटरी Motion में वर्क करता है। ऑसिलरेटरी Motion क्या है, तो आप इसे अंडरलाइन कर लीजिए। To and fro and back और फोर्थ, फोर्थ मतलब आगे का, बैक यानी पीछे, फोर्थ यानी आगे। टू और टू और एंड फ्रो का मतलब होता है ज्यों और त्यों, आगे या पीछे। कोई भी ऑब्जेक्ट जब मूव करता है एक सेम पाथ में तो वो ऑसिलरेटरी Motion का एग्जाम्पल होता है। अब वाइब्रेटरी Motion में आपने देखा मोबाइल को अगर हम वाइब्रेशन में रख देते हैं, वाइब्रेशन मोड पे, वाइब्रेटरी मोड पर, तो क्या होता है, जैसे हमने टाइम लगा दिया है, अलार्म अगर हम वाइब्रेटरी मोड पर सेट करते हैं तो जो हमारा सेलफोन है वो वाइब्रेट करने लग जाता है उसका टाइम पूरा होते ही। तो इसमें क्या होता है कि जब आ, ये टू और ये भी टू और फ्रो मोमेंट होता है, लेकिन आ, कुछ जो बॉडी के पार्ट होते हैं, ऑब्जेक्ट के कुछ पार्ट जो होते हैं वो एक पोजीशन में रहते हैं और दूसरे जो है स्टेशनरी पोजीशन में रहते हैं। तो कहने का अर्थ ये है कि ये टू एंड फ्रो मोमेंट है, इसमें भी आगे और पीछे की गति होती है जैसे मैंने बताया कि। और इसमें क्या कंडीशन रहती है कि बॉडी का यानी ऑब्जेक्ट का कुछ पार्ट तो क्या होता है Motion में रहता है, लेकिन कुछ जो होता है वो स्टेशनरी यानी स्थिर रहता है। ठीक है, तो एक पार्ट स्थिर है और एक गति में है, ये वाइब्रेटरी Motion का एग्जाम्पल होता है। ठीक है, अब जैसे कि गिटार के जो स्ट्रिंग होते हैं उन्हें जैसे प्लग्ड किया जाता है तो ये वाइब्रेट होते हैं to and fro fro movement में, to and fro very fast. जैसे जितनी तेजी से हम बजाते हैं स्ट्रिंग को और वो जो है साउंड उसमें से वाइब्रेट होने लगता है, प्रोड्यूस होने लगता है, लेकिन जो पूरी स्ट्रिंग है वो मूव नहीं होती है। ठीक है, जिस स्ट्रिंग को हम बजाएंगे वो ही मूव होगी। और इस टाइप का इस इस टाइप के जो वाइब्रेटरी Motion होते हैं इनमें क्या होता है, यानी जो गिटार वाला जो एग्जांपल है इसमें जो स्ट्रिंग है उसका शेप और साइज जो है वो चेंज होता है Motion के अकॉर्डिंग, और ये जो है ऑसिलेटरी Motion में आता है।
तो स्ट्रिंग जो है उसका शेप और साइज़ चेंज होता है और उसको बजाने से या हिलाने पर जो है साउंड प्रोड्यूस होगा, लेकिन जो उसका शेप और साइज़ है वो चेंज नहीं होगा। नॉन पीरियोडिक Motion जो है, जो दिए गए या निश्चित समय अंतराल के अनुसार नहीं होते, वो नॉन पीरियोडिक Motion होते हैं और ये जो है दिए गए समय में रिपीट नहीं होते हैं, ठीक है? जिस समय से स्टार्ट हुए हैं, जिस टाइम से, उसी फिक्स्ड इंटरवल ऑफ टाइम या फिक्स्ड टाइम इंटरवल पर पूरे नहीं होते, नॉन पीरियोडिक Motion होते हैं। जैसे कि apply breakers, sorry applying brakes to a moving vehicles. तो जैसे चलती हुई गाड़ी पे अचानक से हम ब्रेक लगा दें तो ये नॉन पीरियोडिक Motion का एग्जाम्पल है। अब फुटबॉल प्लेयर्स का जो मूवमेंट होता है प्ले ग्राउंड में, वो भी नॉन पीरियोडिक Motion का एग्जाम्पल है। और हॉकी ग्राउंड में जो बॉल का मूवमेंट होता है, बॉल को प्लेयर्स इस तरह से घुमाते हैं, ये भी नॉन पीरियोडिक Motion का एग्जाम्पल है। Now next is more than one type of motion at a time. तो एक समय पर कई बार क्या होता है कि बहुत सारे मोशंस होते हैं और बहुत सारी गति एक ऑब्जेक्ट के द्वारा की जाती है। तो अलग-अलग टाइप के Motion जो है हम करते हैं। अर्थ जो है हमारे एक्सिस पर घूम रही है, सन का रिवोल्यूशन कर रही है, तो अर्थ क्या करती है, रोटेशन भी कंप्लीट करती है, रिवोल्यूशन भी कंप्लीट करती है। मैंने आपको बताया रोटेशन की वजह से, अर्थ के रोटेशन से डे और नाइट आते हैं और जो रिवोल्यूशन कंप्लीट करती है 365 डेज में, तो जो सीजन है, सीजन चेंजेस होते हैं, ठीक है, गर्मी और सर्दी, बारिश जो भी होता है, सब ये अर्थ के रिवोल्यूशन से होता है। अब अगर एक कोई बॉल जो है एक स्लोप पर, एक ढलान वाले पाथ पर मूव कर रही है, और बाइसिकल की बात करें वो सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, तो ये ट्रांसलेटरी Motion के एग्जाम्पल हैं। एक ही टाइम पर जो है ये मूव कर रहे हैं। और स्पिनिंग टॉप, लट्टू का घूमना, डगमगाना, ये सब क्या है एक सेम पाथ पर। और ये बहुत सारे एग्जाम्पल हमने देखे हैं। अब जैसे एक पर्सन, कोई व्यक्ति जो कुएँ से पानी निकालता है, तो ये किसका एग्जाम्पल है। और जो रस्सी होती है वो पुली पर किस तरह से काम करती है, तो कुएँ में हमने देखा होगा एक पुली लगा होता है, एक जो है रिंग लगी रहती है, उसमें रस्सी डालकर हम उस रस्सी से बाल्टी को कनेक्ट कर देते हैं, गठान लगा देते हैं और बाल्टी को कुएँ में डालते हैं और फिर पानी निकालते हैं। तो ये जो है ट्रांसलेटरी Motion का एग्जाम्पल है। और ड्रिलिंग मशीन देखा है, ड्रिलिंग मशीन किस तरह से काम करती है, तो ड्रिलिंग मशीन जो है ये भी रोटेटरी Motion और ट्रांसलेटरी Motion का एग्जाम्पल शो करती है, क्योंकि लकड़ी में छेद करना है या वॉल पर छेद करना है तो रोटेटरी और ट्रांसलेटरी Motion का एग्जाम्पल होगा। अब हम एक्सरसाइज देखेंगे।
Tick the correct option. SI unit of length is, length की एसआई यूनिट मीटर है, ठीक है, तो हम यहाँ पर टिक लगाएँगे ऑप्शन सी में। सेकेंड है it was the length from the elbow to the tip of the middle. तो उस लेंथ को हम क्या बोलते हैं जिसको हम हमारी कोहनी से हमारे टिप की, टिप से मेजर करते हैं, मतलब मिडल, मिडिल जो फिंगर होती है उसके टिप से मेजर करते हैं। तो मिडिल फिंगर जो होती है हमारी ये वाली, इसके टिप से हमारी हाथ की जो कोहनी होती है उसको क्या बोलते हैं हम, क्यूबिट बोलते हैं। तो क्यूबिट जो होता है पूरा एक हाथ वाला, ये कोहनी वाला जो पार्ट होता है क्यूबिट कहते हैं। तो ये वाली जो फिंगर है यहाँ से लेकर जो हमारी कोहनी वाले पार्ट को क्यूबिट कहा जाता है। The movement of a player on a football ground is an example of, तो फुटबॉल ग्राउंड में जो फुटबॉल, फुटबॉलर का जो मूवमेंट होता है वो क्या, किस Motion का एग्जाम्पल है? नॉन पीरियोडिक Motion का, तो आप इसे टिक कर लें। The motion of a pendulum is, तो motion of a pendulum, pendulum की जो गति होती है वो किस टाइप का Motion है? पीरियोडिक Motion का एग्जाम्पल है, क्योंकि एक निश्चित टाइम इंटरवल में जैसे ही एक घंटा पूरा होता है तो पेंडुलम जो है, पेंडुलम बॉब जो है साउंड प्रोड्यूस करता है, वो ऑसिलरेटरी Motion का भी एग्जाम्पल है। अगर पेंडुलम बॉब के मूवमेंट की बात की गई तो वो ऑसिलरेटरी Motion में है, और जो पेंडुलम होता है स्टूडेंट्स वो पीरियोडिक Motion का एग्जाम्पल है। पेंडुलम का जो Motion है पीरियोडिक Motion का एग्जाम्पल है। Which of the following is an example of oscillatory motion? तो ऑसिलरेटरी Motion का एग्जाम्पल है a child on a swing. जब कोई बच्चा झूले पे झूलता है या झूला लेता है तो वो ऑसिलरेटरी Motion का एग्जाम्पल है। फिल इन the blanks देखेंगे हम, इसमें आपको ऑप्शन दिए गए हैं और करेक्ट ऑप्शन पर आपको टिक करना है। Inch was the width of a thumb, तो इंच किसे कहेंगे हम? अंगूठे की जो अंगूठे की जो चौड़ाई होती है उसे इंच में नापा जाता है। Length is defined as the line और curve distance between any two points. तो लेंथ को अगर हम जो है दो पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं? लेंथ बोलते हैं। The metre scale is used for measuring straight objects. Metre scale का यूज क्या किया जाता है, किस लिए किया जाता है? स्ट्रेट ऑब्जेक्ट्स को मेजर करने में किया जाता है। The movement of a body along a straight line is called rectilinear motion. जो जब कोई भी बॉडी जो स्ट्रेट लाइन में Motion करती है उसे रेक्टिलीनियर Motion कहते हैं। The non fixed quantity is called the unit. तो किसी भी ऑब्जेक्ट की जो भी फिक्स्ड क्वांटिटी होती है उसे हम यूनिट कहते हैं। टिक द करेक्ट ऑप्शन के बाद फिल इन द ब्लैंक्स हो गया है। अब है tick the correct and cross for wrong statement. The motion में भी लीनियर और ट्रांसलेटरी, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है क्योंकि Motion जो है लीनियर भी होता है और ट्रांसलेटरी भी हो सकते हैं। The spinning of earth on its axis is an example of rectilinear motion तो ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि जो अर्थ जो स्पिनिंग करती है अपनी एक्सिस पर, वो जो है रेक्टिलिनियर Motion का नहीं पीरियोडिक Motion का एग्जांपल है। In ancient times there were no standard units तो पुराने समय में जो है कोई भी स्टैंडर्ड यूनिट्स नहीं थी तो ये स्टेटमेंट सही है। SI unit is system only in India तो एसआई यूनिट यानी स्टैंडर्ड इंटरनेशनल सिस्टम जो है सिर्फ़ इंडिया में यूज़ होता है तो ये स्टेटमेंट गलत है। In short national physical laboratory is called NPL तो शॉर्ट में नेशनल फ़िज़िकल लेबोरेटरी को एनपीएल कहा जाता है तो ये स्टेटमेंट क्या है? ट्रू है। Give one example for each type of the following motion तो आपको यहाँ पे एग्जाम्पल जो है Motion दिए गए हैं, उनके जस्ट सामने आपको एग्जाम्पल लिखना है। रेक्टिलीनियर Motion का एग्जाम्पल है a train moving in a straight track train का सीधी रेखा में या सीधे ट्रैक पर चलना जो रेक्टिलीनियर Motion का एग्जाम्पल है। Curvilinear motion a ball thrown by a fielder जब भी कोई फील्डर बॉल को फेंकेगा, ठीक है तो वो कर्वीलीनियर Motion का एग्जाम्पल है। रोटेटरी Motion का एग्जाम्पल है स्पिनिंग टॉप लट्टू का घूमना रोटेटरी Motion का एक एग्जाम्पल है। ऑसिलरेटरी Motion क्या है? स्विंग झूले, झूला झूला जो जिस मूवमेंट में घूमता है, उसे ऑसिलरेटरी Motion कहते हैं। पीरियोडिक Motion का एग्जाम्पल है स्विंगिंग पेंडुलम पेंडुलम का घूमना पीरियोडिक Motion का एग्जाम्पल है। नॉन पीरियोडिक Motion का Motion का एग्जाम्पल है movement of ball in playground तो हॉकी जो प्लेयर्स होते हैं, वो बॉल को जिस डायरेक्शन में घुमाते हैं या चारों तरफ़ पूरे ग्राउंड में प्ले ग्राउंड में घुमाते हैं, वो क्या है? बॉल का जो मूवमेंट है वहाँ पर पीरियोडिक नॉन पीरियोडिक Motion का एग्जांपल है, क्योंकि ये फिक्स्ड और गिवन टाइम में नहीं होता है और फिक्स्ड इंटरवल ऑफ़ टाइम में नहीं होता है। ठीक है? Which unit you would use to measure the following अब इन चीज़ों को मेजर करने के लिए आप कौन सी यूनिट का यूज़ करेंगे? लेंथ ऑफ़ योर नोटबुक तो नोटबुक की लेंथ को मेजर करने के लिए सेंटीमीटर का यूज़ करेंगे। Distance between your home and your school kilometres का यूज़ करेंगे। और thickness of your geometry box geometry box की मोटाई को हम मेजर करने के लिए सेंटीमीटर का यूज़ करेंगे। Length of your bedroom bedroom का लेंथ यूज़ कर लेंथ मेजर करने के लिए फीट का यूज़ करेंगे। और width of match box match box की चौड़ाई आपको मेजर करनी है तो सेंटीमीटर का यूज़ करेंगे। नाउ स्टूडेंट्स यहाँ पर जो आपका Chapter-8 कंप्लीट होता है नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर नाइन स्टार्ट करेंगे।